सो गाइज माइनम इस यासीज और वाचिंग अब देखो अल्मोस्ट यह कंफर्म तो नहीं है लेकिन हाँ यह माना यह जा रहा है कि बेकी लिंज का जो डबल डबली के साथ कॉंट्राक्ट है वह एक जून को खतम हो जाएगा और गाइज ऐसे में काफी ज्यादा हर जगा सोस के मंदे नाइट रहों के एपिसोड में हमें स्टील के मैच देखने को मिलता है स्टील के मैच को समझाव जैसे तैसे करके बेकी लिंज इस वाले मैच को हार जाती है लिव मॉर्गन अपना विमिन्स वाल्ची एंपी सब को डीटेन कर लेती है और गाइस काफी सारे अपड रहों के एपिसोड में देखने को मिला यानि कि आप यह बोल सकते हो कि जो लास्ट कॉंट्रक्ट के साथ उनका लास्ट मैस था वह भी खतम हो चुका है त्वीटर पर ट्वीट करके यह बता देए कि यह चीज़ कंट्निव होने वाला है अभी तक काफी ज्यादा निकल के को सकता है कि उनका नेक्स हो सकता है यह कहना है कि ग इござ सब्सक्राइबर और मैसkę और गेलिच में देखने को मिलता है डबल डबल उइจะ करने वाली और कोही नहींcop कोई करना i associates और को शनकी नहीं जहती हैं और ऐसे में सासा बैंक तो अब मर्सेडीज मोने के नाम पर अल इलिट रसलिंग में जा चुकी है और वहां पर हमें उनका डेब्यू देखनी को मिल चुका है डेबल रन अधिंग ट्वाइटी फॉर में टीविए स्यम पिसर को वह और रेडी कैप्चर कर चुकी है तो मानना काफी मुश्किल है कि यह चीज हो जाएगा लेकिन अगर बेकी लिंच का डेब्यू होता है और इलिट रसलिंग में तो बेकी लिंच काफी सारे डिपोर्ट का तो कुछ यही कहना है कि उन्होंने न्यू कांट्रेक्ट साइन नहीं किया है और पॉसिबिलिटी काफी हाई है कि वह और इलिट रसलिंग की और जा सकती है